दोस्तो प्राचीन भारत प्राचीन भारत जो है उसको किस आधार पर पड़ सकते हैं दोस्तो प्रागे थियासिक काल ठीक है इसे यह मतलब भारत को जो प्राचीन भारत इसको तीन चार कालों में बाटा गया है प्रागे थियासिक काल इनमें से एक है दोस्तो इस काल का कोई लिखी साधन उपलब्द नहीं है, कोई शाक्षिय नहीं मिलता, उसके वाद है, भीम बेट का, भीम बेट का क्या है, भीम बेट का भुपाल के समीब इस्थित, एक पूरा पाशान काली इस्थले, दोस्तों, गोश्चन आएगा भीम बेट का किस परकार का इस्थले, ठीक है, कि 21 काल में पाए गया है, ठीक है, यह चितरित गुफाएं हैं इसके अंदर, यानि के चितर गुफाओं में चितर बने हैं, फिर आता है आदमगड, ठीक है, आदमगड कहा इस्थित नहीं मद्य पुर देश में, बागोर कहा इस्थित नहीं नहीं, तो पूछे का कि काल का साक्षे दोस्तों वह मद्यपाशानिक काल का ठीक है मद्यपाशानिक इस्थल बोला जाता है इनको और दोस्तों यहां पर पसुपालन के प्राचिंत साक्षे मिले कहां पर मिले क्वेश्चन आएगा सबसे पहले पसुपालन के प्राचिंतम साक्षे का मिले हैं तो दोस कश्मीर या कश्मीर में पाया गया है दोस्तों बॉट जो हों । यह जा थे हुआ ल है ठीकुटे यहां पर घड़े मिले है बिहार में यह भी नवपाशानी कालम का इस्थाल है यहां पर पर्चुर मात्रा में हड़ी के उपकरण मिले हैं दोस्तों हड़ी जो मानों हड़ी होती थिया जानौर की हड़ी होती थि उनके उपकरण मिले अगला है दोस्तों पिकली हाल यह करनाटक मिशती थे पिकली हाल question आएगा पिकली आल कहां साथी थे कर्णाटक मिश्ती थे ये नव पाषानी काल का इस्थाले थे के दोस्तों यहां पर यहां पर क्या मिला है राक के डेर उसके बाद है तो अमारा मेहरगड मेहरगड जो आया मेहरगड कहां से थे बुलुचिस्तान में इस्तित है यह नवपाशानिक काल इस्तित नवपाशानिक काल का जो साक्षे है